जय बाबा बर्फानी जी, भूखे को अन्न और प्यासे को पानी जी। बाबा बर्फानी जी के सभी प्यारे भक्तों को ओम नमः शिवाय। जैसा कि आप सभी भक्तों को पता है कि श्री अमरनाथ जी यात्रा की तैयारियां ज़ोरों शोरों से चल रही हैं और आप भी अपनी तैयारियों में लगे होंगे, बहुत अच्छी बात है। तो इसके चलते ही काफ़ी सारे भक्तों ने बस की पेमेंट कर दी है और बस की पेमेंट करने के बाद हमें सीट नंबर अलॉट करने थे। तो एक्चुअली हमने प्लान किया था कि जून में अलॉट करेंगे शुरू में, लेकिन यात्रा की तैयारियां काफ़ी तेज़ी से हैं और बहुत ज़्यादा काम बढ़ रहा है और व्हाट्सएप पे मैसेज कॉलिंग बहुत ज़्यादा हो गई है, जिसकी वजह से ये भी डर लग रहा है कि व्हाट्सएप से कहीं ऐसा ना हो डाटा वाटा ही उड़ जाए और बिल्कुल फ़ोन फ़ोन हैंग हो जा रहा है। तो जिसके चलते हमने फैसला लिया कि हम सबको सीट नंबर अलॉट कर लें और फिर पेपर में लिख लें, क्योंकि व्हाट्सएप का काम रहेगा, हमको आपको फ़ोटो भेजनी पड़ेगी, आप सीट सेलेक्ट करेंगे, सारी बातें होंगी। उसके बाद जब डाटा पेपर में आ जाएगा तो हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी, तो मल्टीमीडिया का फिर इतना ज़्यादा काम नहीं रह जाएगा हमारे साथ। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, पूरी इस वीडियो को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनिएगा आप, क्योंकि ध्यानपूर्वक सुनेंगे जब भी आप अपनी बस की सीट बुक कर पाएंगे और सही सीट ले पाएंगे आप, जिससे कि आपको बाद में दिक्कत ना हो, क्योंकि बाद में सीटें चेंज नहीं हो पाएंगी, बिल्कुल भी आपको मालूम है ये। और टाइम भी बहुत कम रह गया है। मैंने भी अभी तक वॉक स्टार्ट नहीं की है, बल्कि मैं अब दो महीने पहले वॉक स्टार्ट कर दिया करता था, पर नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि इस बार आप सभी को पता है कि यात्रा का बहुत ज़्यादा लोड है। तो इसके चलते हम सोच रहे हैं कि जल्दी जल्दी काम निपटा के इसके बाद कैब बनवानी है, टैग हैं, झंडे हैं, यात्रा की और बहुत सारी तैयारियां हैं, पेपर वर्क है, ये सब तैयारियां हैं। फिर कुछ यात्री हैं जिनको उधर मतलब बाद में हमारे से पहले या बाद में भी जा रहे हैं, उनके लिए भी ट्रांसपोर्टेशन का इंतज़ाम करना है। तो उसके चलते टाइम मिल पाएगा तो सब कुछ होगा, पर ये तो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है, तो ये हमें करना ही करना है। तो जो मैं पॉइंट आपको बताऊंगा उनको ध्यान से समझिएगा और बस की बुकिंग कैसे होनी है उसको भी ध्यान से देख लीजिए। जो भी आप स्क्रीन पे फ़ोटो देख रहे हैं ये बस का फ़ोटो है। बस का सिटिंग अरेंजमेंट बिल्कुल सेम ऐसे ही होगा। ये हम वही बात कर रहे हैं two by two push back बसों की, जो थर्टी फाइव सीटर होंगी, है ना। इनका सिटिंग अरेंजमेंट यही रहेगा। देखिए जैसे आपके सामने आ रहा है ये, तो डोर जो होता है हमेशा बस का लेफ़्ट साइड में ही होता है, तो डोर लेफ़्ट साइड में, जो लेफ़्ट साइड में सीटें हैं वो लेफ़्ट साइड में और जो राइट साइड में वो राइट साइड में। तो देखिए इसमें फोर्टीन और थर्टीन नंबर सीट पे कलर हो रखा है, तो इसका मतलब ये सीटें बुक हो चुकी हैं। जिन पे कलर हो चुका होगा वो सीटें बुक हो चुकी होंगी। और नीचे भी दिखाया गया है सीट जो खाली हैं, जिन पे कलर नहीं है वो सीटें खाली हैं, जिन पे कलर हो चुका है वो सीटें बुक हो चुकी हैं। और नीचे इसके नीचे लिखा हुआ है बस नंबर थ्री, बस नंबर वन टू थ्री। जैसे सपोज़ कीजिए हमारा प्लान ए में हमने तीन बसें लगाई हैं जब यात्रियों के हिसाब से, फिर प्लान टू में हमने दो ही बसें लगाई होंगी, जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे फिर उसमें आगे वाले प्लान नंबर थ्री में फिर तीन बसें लगाई हैं। तो आपको अपनी अपनी प्लान ए की जो बसें होंगी इसकी फ़ोटो भेज दी जाएंगी। आप भी ये खुद चेक कर लीजिएगा, हो सकता है मुझसे भी गलती हो सकती है कि प्लान प्लान आप ज़रूर देख लीजिएगा आप किस प्लान में है। पता चला आप जा रहे हैं ए प्लान में और बस बुक होगी आपकी बी प्लान में, तो फिर बाद में मेरे लिए परेशानी बढ़ जाएगी, आपको तो फिर मुझे सीट देनी पड़ेगी, पर मेरे लिए परेशानी बढ़ जाएगी। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मुझसे गलती ना हो, फिर भी आपका भी फ़र्ज़ बनता है एक बार आप प्लान ज़रूर चेक कर लें कि जिस प्लान की आपने पेमेंट की है आपको सीट भी उसी प्लान में मिल रही है या प्लान आप बी में थे और सी में मिल रही है, तो ये आपके लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो कृपया मेरी आपसे विनती है इस बात को आप ज़रूर देख लें, है ना। और अपने पास भी कहीं पेपर पे या फ़ोन में, चलो आपके फ़ोन में इतना डाटा नहीं होगा और इतनी कन्फ्यूज़न नहीं है, पर कन्फ्यूज़न है अभी भी छः सात यात्रियों का ऐसे हुआ है कि जिन जो मुझे नए नए नंबर से मैसेज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारा फ़ोन खो गया था या डाटा उड़ गया है, तो मेरे लिए परेशानी बढ़ जाती है ऐसे ना। तो कृपया आप थोड़ा अपने फ़ोन को संभाल के रखें, अभी ना खोएं यात्रा तक कम से कम, और डाटा को भी मत उड़ाएँ, फ़ोन को बात बाकी चीज़ें बाद में कर लीजिएगा, क्योंकि वो नए नए नंबर से मैसेज कर रहे हैं तो मेरे पास उनका पुराना नंबर भी सेव है, जब नए को सेव कर रहा हूँ तो दोनों नंबर आ जा रहे हैं, फिर डाटा जो मेरे पास रिकॉर्ड है वो पुराने नंबर में है, फिर वहाँ से मुझे कॉपी पेस्ट करके वहाँ डालना पड़ रहा है, तो इससे दिक्कत आती है। तो आप मेरी बात समझ गए होंगे फ़ोटो को देख के कि 14 और 13 नंबर सीट जैसे जैसे कलर होते रहेंगे तो आपके पास सेम व्हाट्सएप पे ऐसे ही फ़ोटो आएगा। आपको डिसाइड करना है कि आपको सीट कौन सी लेनी है, आपको नीचे नंबर लिख के देने हैं सीट के, मैं उनको कलर करके आपको कंफर्मेशन कर दूंगा कि सीट बुक होगी। तो जैसे जिस यात्री ने सबसे पहले पेमेंट की होगी, ये मैंने एग्जाम्पल के लिए बनाया है अभी ना, 14 और 13 नंबर, ये एग्जाम्पल के लिए बनाया मैंने अभी। तो इस तरह से ही आपके पास आएंगी। तो जैसे ही जिस यात्री ने सबसे पहले पेमेंट की है, सबसे पहले बस उसके पास जाएगी, वो अपनी सीट बुक करेगा, फिर आगे जाएगी। तो इसमें अब जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम है वो ये है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी ये बनती है कि जब भी आपके पास मैसेज आए तो मैं आपको कॉल ज़रूर कर दूंगा या मैं वेट कर लूँगा, या आप सभी को पता है कि हम शुरू करेंगे तो आपको थोड़ा अगर व्हाट्सएप पे हैं तो मैं आपको कॉल करके बता दूंगा। उससे पहले आप ये फ़ोटो अपने जो भी आपके ग्रुप के लोग हैं उनको दिखा दीजिए कि उन्हें कौन कौन सी सीटों पे बैठना ज़्यादा पसंद है। समझ रहे मेरी बात? उस समय टाइम नहीं होगा कि सपोज़ करो किसी का 7 यात्री हैं या 8 यात्री हैं, तो पूछने में टाइम लगेगा आपको, तो उस टाइम टाइम वेस्ट होगा। तो अभी आज मैंने वीडियो इसीलिए डाल दी कि हो सकता है दो दो या तीन दिन में मैं बसों की प्लानिंग करनी शुरू करूं, तो आपके पास भी 2-3 दिन में फ़ोटो आ जाए। तो उस टाइम आप पूछोगे तो कोई फ़ोन उठा रहा है, नहीं उठा रहा है, तो आप अभी से फैसला कर लें उनसे कि यार ये सीट नहीं मिली तो कौन सी लेनी है, आगे लेनी है, बीच में लेनी है, पीछे लेनी है। अभी बात कर लो कि यार ये ऑप्शन हुआ तो ये लेंगे, वो ऑप्शन तो डिसाइड कर लो आप। इसलिए मैंने आपको फ़ोटो भेज दी है, क्योंकि ना यात्रियों की तरफ से बड़ी परेशानी है, क्योंकि कई यात्रियों ने नाम 8 यात्रियों का लिखा है, पेमेंट 7 यात्रियों की है, अब उसमें कन्फ्यूज़न है, उनसे क्लियर करना पड़ेगा। ये सब बातें हैं। किसी ने नाम एक यात्री लिखा है, पेमेंट 2 यात्रियों कर दिया, यात्री नंबर दिया फिर भी पेमेंट कर दी है। तो मुझे भी ये सारा आराम आराम से, बहुत आराम आराम से देखना पड़ेगा। आप सभी से हाथ जोड़ के विनती है कि जब भी आपके पास ये बस आए तो आप अपनी प्लानिंग पहले ही करके रखें कौन सी सीट चाहिए। उस समय डिसाइड आप 10-15 मिनट ले सकते हैं, कोई परेशानी है तो। अब ये नहीं है कि मैंने मैसेज किया और अब मुझे 2 दिन बाद रिप्लाई कर रहे हैं, तो मैं उतना वेट नहीं कर पाऊँगा। मैं आपका ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा हुआ तो 1 घंटा वेट कर सकता हूँ, वो भी इसलिए क्योंकि हो सकता है कोई किसी इमरजेंसी में हॉस्पिटल में कहीं बाहर हो, ड्राइविंग कर रहा हो, पर फ़ोन तो मिल ही जाते हैं। आप 2 मिनट लगाने हैं आपको बस का डिसाइड करने के लिए, इसलिए मैंने आपको 2 दिन दिन दे, पहले दे बता दिया ना, 2-3 दिन पहले बता दिया। आप 2-3 दिन में सोच सकते हैं, जिस समय बस आएगी उस समय डिसाइड कर लीजिए कि सीट है, और उसमें कुछ होना तो है नहीं है, जो सीटें सामने है उसमें से आपको बुक करनी है।
ठीक है, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे पॉइंट बता देता हूँ, जिससे कि आप ध्यानपूर्वक इनको सुन लीजिए और अपनी बस की बुकिंग कर लीजिए। पहला, जैसे ही आपके पास ये फ़ोटो आए आप जल्दी से जल्दी अपना रिप्लाई करें, सोच समझ के जो भी मैंने आपको चेक पॉइंट बताए हैं प्लान देखने का, वो ज़रूर देख लें कि प्लान कौन सा है, जो मैंने पेमेंट दी थी उसी प्लान की है या नहीं है। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप सभी को पता है कि एक बार काफ़ी बड़ा ग्रुप है, टाइम भी कम है और सीट बाद में चेंज करनी बहुत मुश्किल हो जाएंगी, तो आप पहले ही प्लानिंग करके चलिए। इसके बाद बहुत सारे यात्रियों की डिमांड है कि हमें खिड़की वाली सीट चाहिए, हमें उल्टी आती है, तो उल्टी का कोई ऑप्शन नहीं है। हमने भक्तों से राय भी मांगी थी इस बारे में, तो काफ़ी सारे भक्तों ने ये कहा कि बाबा जी जिनको उल्टी आती है उनको पीछे बिठा दो, ताकि वो उल्टी करेंगे तो बाकी लोगों के ऊपर वो नहीं पड़नी चाहिए और बाकी लोग भी डिस्टर्ब होंगे। आगे अगर उल्टी करने वाला सबसे आगे बैठ गया और वो वोमिटिंग कर रहा है तो पीछे उसके छींटे आएंगे बसों के ऊपर, पीछे कोई भी यात्री खिड़की नहीं खोल पाएगा। तो मेरी आप सभी से हाथ जोड़कर विनती है, मैं आपको अभी बता रहा हूँ, जिनको उल्टी आती है वो उल्टी की दवाई ले लें या अपनी सीट थोड़ी सी पीछे ले लें ताकि बाकी यात्री परेशान ना हो। ये भी एक कर्म की बात है, अगर आपकी वजह से यात्रा में बस में कोई भी परेशान होता है तो वो दुख तो दुख है और उसका दुख फिर आपको परेशान करेगा तो फ़ायदा नहीं है। और विंडो सीट की बहुत डिमांड है, सबको विंडो सीट चाहिए, पर आप सभी को मालूम है मेरी जगह आप भी होते हो तो जितनी खिड़कियाँ उतनी सीट होती हैं बसों में, सारी तो विंडो सीट मुश-, मिलनी मुश्किल है। तो इसीलिए हमने ये फैसला किया है, जैसे जैसे पेमेंट आई है हम आपके पास बसें भेजते रहेंगे, आप खुद बुक करते रहें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। और मैं आप सभी को बता देना चाहूँ, जैसे ही सीट नंबर मिल जाएंगे आपको, उसके बाद किसी भी यात्री की पेमेंट पेमेंट वापस नहीं होगी। अभी भी अगर आपका मन है, कोई कन्फ्यूज़न है तो अभी आप सीट बुक मत कीजिए, ठीक है। बाद में जो भी लास्ट की सीटें होंगी होंगी नहीं होंगी, एट ए टाइम जो ऑप्शन होगा। ऐसे पाँच छः भक्त हैं जिनका कुछ कन्फ्यूज़न में अभी की यात्रा पे जाना है नहीं जाना है, तो उनके लिए बता रहा हूँ मैं। तो जो भी दो तीन भक्त हैं वो अपना देख लीजिए, वो सीट बुक मत कीजिए, क्योंकि अगर सीट बुक होगी तो मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि बाद में मैं उसमें यात्री ढूंढता रहूँ और वो सीट किसी और को दूँ, फिर आपके पैसे वापस करूँ। मैं अभी अपना काम खत्म करके मुझे भी यात्रा की तैयारियाँ करनी है बहुत सारी, तो मुझे भी वो देखना है। बहुत सारे भंडारे वालों की पर्चियाँ रखी हैं, वो काटनी है, बहुत सारे काम होते हैं हमारे पास भी। तो जिनको भी थोड़ी सी कन्फ्यूज़न है वो सीट बुक ना करें, क्योंकि एक बारी सीट नंबर आपको मैंने दे दिया तो समझो आपकी पेमेंट वो चली गई, उसके बाद मैं आपको वापस नहीं कर पाऊँगा। मेरी भी मजबूरी है इसमें। आप खुद सोचिए कि अगर मैं ऐसे करने लगा तो मेरे पास टाइम बचेगा ही नहीं, मैं तैयारियां करूंगा तो जो बाकी यात्री हमारे साथ जा रहे हैं उनकी यात्रा की तैयारियां कैसे कर पाएंगे हम। इसके अलावा कुछ यात्रियों की डिमांड रहती है कि हमें फैमिली वाली बस में बैठना है, तो हम मैं कोशिश तो हर बारी करता हूँ कि फैमिली वालों की बस अलग बनाऊँ, लेकिन वही सीट का मोह इंसान को यहाँ से वहाँ ले जाता है। तो जैसे सपोज़ करो first number first number plan A की तीन बसें हैं और प्लान ए में मैंने एक बस कर दी लड़के लड़कों की और दो बस कर दी फैमिली वालों की, लेकिन फैमिली वाली बस सबसे पहले बुक होगी क्योंकि चार चार पाँच पाँच लोग इकट्ठे आएंगे फैमिली वाली बस में।
तो सबसे पहले बुक होगी। अब कोई बंदा लास्ट में आता है फैमिली वाला तो कहता है तीन नंबर बस में जगह है, मैं कहूँगा है। अब वो लेकिन लड़कों लड़कों की है कि कुछ लोग नहीं बैठना पसंद करते कि एक फैमिली पूरी बस में अकेली एक फ़ीमेल बैठी हो तो वो भी अच्छा लगता है। तो हम कोशिश तो करते हैं, पर लोग अपनी ही मर्ज़ी से यात्री फिर उस बस में शिफ्ट होना चाहते हैं कि उसमें आगे की शिफ्ट सीट मिल रही है। तो वो आपका वो है। मैं तो चाहता हूँ कि एक बस ऐसा हो जाए कि बॉयज़ बॉयज़ की हो जाए और दो बसें फीमेल्स की हो जाएँ जिसमें फैमिली बैठ सके, क्योंकि थोड़ा बॉयज़ भी अपना रहेंगे, अकेले रहेंगे तो थोड़ा बात कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो एक बस में वैसे ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है, सब एक परिवार ही है, बहनें हैं, बेटियाँ हैं सबकी, तो सब इकट्ठे यात्रा पे जा रहे हैं। और यात्रा में हमें बस में सफ़र भी कितनी देर करना है, जाते समय करना है और आते समय करना है, इतना ही करना होता है। आते समय तो किसी की हालत रहेगी नहीं बात करने की, जाते समय थोड़ा हल्ला गल्ला जय कार्य लगते हुए जाते हैं तो वो बात अलग है, ठीक है। तो ये भी चीज़ें हैं क्योंकि सबको अपना बाबा जी की यात्रा पे अपना करने जाना है तो उस हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। और एक बात या आप भी स्पेशल ध्यान रखें, सब यात्रियों को पता होता है क्या सही है क्या गलत है। हमेशा ख्याल रखें यात्रा में भी कि आपकी वजह से किसी दूसरे यात्री को परेशान परेशानी बिल्कुल भी ना हो। और एक दूसरे यात्री को कॉल करके सीट चेंज करने के लिए भी आप बिल्कुल भी मतलब फोर्स ना करें, ना मुझसे किसी यात्री का नंबर मांगें कि बाबा जी ये पंद्रह नंबर सीट किसकी है, मुझे नंबर दे दो, मैं उनको कॉल कर लूँगा। तो बाद में यात्री बेचारे परेशान होते हैं, मुझे कॉल करते हैं। ज़रूरी नहीं है जैसा नेचर आपका है सामने वाले का भी वैसा ही हो, या वो सीट चेंज करना चाहता है नहीं करना चाहता है, पर आप इतना फोर्स करेंगे तो मैं ना ही किसी का नंबर शेयर करूँगा। और किसी भी यात्री की ऐसी कंप्लेन आती है कि उसने किसी को कॉल किया और फिर उसको प्रेशराइज़ किया सीट चेंज करने के लिए, तो वैसे तो वो अक्ल उस यात्री को होनी चाहिए जिसके पास फ़ोन आ रहा है, उसको क्या बात करनी है, मैं इसमें क्या कह सकता हूँ, ठीक है। तो आप कोशिश करें कि ऐसा ना करें। और अभी भी ऐसा है कि हमारे ग्रुप में दस पंद्रह यात्रियों ने पेमेंट नहीं की है, तो मैं उनको मतलब टाइम दे रहा हूँ सुबह संडे नौ बजे तक का। अगर वो नौ बजे तक पेमेंट कर देते हैं तो सेम इसी रेट में उनको पीछे की सीटें जो भी खाली होंगी आगे पीछे की उनको मिल जाएंगी। लेकिन अगर उसके बाद पेमेंट करते हैं तो फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि संडे संडे नौ बजे के बाद से जो नए यात्री हैं जिनको भी यात्री नंबर नहीं दिया है और वेटिंग में है, जो कह रहे हैं कि बाबा जी सीट खाली तो हमें देना, तो मैं ये ये सीटें उनको अलॉट कर दूंगा। तो आपके लिए इतना ही ऑप्शन है कि आप संडे नौ बजे तक अगर अपनी पेमेंट कर देंगे तो आपको जो भी सीटें खाली होंगी मिल जाएंगी। संडे नौ बजे के बाद जो भी मेरे पास पंद्रह बीस यात्री हैं, ये जो बाकी खाली सीटें होंगी मैं उनको यात्री नंबर देके ये बुक कर दूंगा। फिर आपको बाद में चाहे नए यात्री हों चाहे पुराने यात्री हों चाहे आप भी क्यों ना हो, जो बचे हुए यात्री होंगे उनके लिए लास्ट में फिर अब वो पाँच बंदे होते हैं छः बंदे होते हैं, तो जो गाड़ी होगी और टेम्पो ट्रैवलर होगा उसके रेट इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क होगा। मैं आपको पहले बता रहा हूँ ये बात, इस बात का विशेष ध्यान रखें। एक बसें जो हमने डेढ़ महीना पहले बुक कर रखी हैं, आज हम उनकी उनकी उन पे जाएंगे, वो रेट अलग होगा। और एक ऑन the spot अभी एक महीना पंद्रह मिनट दिन पहले करेंगे, वो भी मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ गाड़ियाँ मिलेंगी नहीं मिलेंगी। लेकिन हाँ ये है कि मैं आपके नाम लिखने के बाद ट्रैवलर वाले से बात कर लूँगा कि भैया इतने बंदे इतने बंदों के लिए टेम्पो ट्रैवल का रेट क्या रहेगा, वो आपको बता दूंगा। आप चाहें तो बुक कीजिए, वो भी जब है जब मेरे पास टाइम होगा। मेरी यही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये बसें बुक होगी तो उसके बाद मेरे पास टाइम होगा, बहुत ज़्यादा टाइम होगा, मैं कर पाऊँगा तो करूँगा, नहीं तो उसके लिए फिर मैं हाथ जोड़ दूंगा यात्रियों को। और इसलिए मैंने किसी को यात्री नंबर नहीं दिया आगे, क्योंकि मैं कर पाऊँगा जब भी यात्री नंबर दूंगा, नहीं कर पाऊँगा तो मैं यात्री नंबर देके फिर उनको परेशान क्यों करूँगा, फिर अपना वो दूसरा रास्ता देखें।
इसके बाद एक बड़ी समस्या, एक यात्री का नंबर है सपोज़ कीजिए पाँच या छः और एक यात्री का है तीन सौ। अब वो यात्री बाद में है, उसने पेमेंट भी बाद में की होगी या पहले की होगी। कुछ यात्रियों को होता है कि मेरा दोस्त मेरे साथ बैठे, ठीक है, तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी दोस्त की बनती है जिसने पेमेंट पहले की है। वो दोनों दोस्त आपस में बात कर लें पहले ही। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, जैसे कंपनी के लोग हैं एक, है ना, एक कंपनी के लोग हैं या एक ग्रुप के लोग हैं, एक मोहल्ले के लोग हैं, तो उन्होंने सबने पेमेंट अलग अलग की है अलग अलग टाइम पे, लेकिन सिस्टम से ही सीट, बसों की सीट जाएगी, तो उनका कोई ग्रुप लीडर बन के आपस में बात कर ले, भैया सबसे पहले पेमेंट किसने की है, तूने की है, तो सबसे पहले बस तेरे पास आएगी यार, उसके बाद मेरे पास आएगी, उसके बाद तो कौन सी बस में लेगा तू, भाई मैं तो उस बस में लूँगा। अब वो तो अपना फ़ायदा देखेगा, ये कोई बोलता नहीं है, पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, हर यात्री अपना ही फ़ायदा देखता है, सिंपल सी बात है। वो आपके लिए कि आपने पेमेंट लेट किया तो वो आपकी बस में पीछे वाली सीट पे नहीं बैठेगा, ये कंफर्म है, पर वो आपको घुमाता रहेगा कि मैं क्या करूँ, बाबा जी ने बस बुक नहीं की। बाबा जी के हाथ में कुछ है ही नहीं, बाबा जी तो जैसे सीक्वेंस से आएंगी उस सीक्वेंस से आपका बुक कर देंगे, और किसी को चेक भी करना होगा तो जब मर्जी चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा करूँगा तो मैं तो पागल हो जाऊँगा, उसके कहने पे यहाँ करूँगा फिर किस यात्री को पीछे बैठाऊंगा, ये भी देखिए ना, तो मुझे भी तो भोलेनाथ जी को जवाब देना है। तो ये सब जो है, जिन यात्रियों को एक दूसरे के साथ बैठना है वो अपनी बातें पहले करके रखें, उसके पास बच जाएगी तो वो अपना होल्ड करते नहीं भैया जब उस यात्री का आएगा तो बताना कितनी सीटें खाली हैं, तो उसी टाइम मैं उसके साथ बुक करूँगा। और बाद में मुझे बिल्कुल ना कहें कि मुझे एक बस में कर दें, मुझे दो बस में कर दें, हम दोनों इकट्ठे जाना चाहते थे, हम अलग अलग हो गए। ये पेमेंट के हिसाब से चलेगा और ये आपको डिसाइड करना है। आप अपने दोस्त से पूछ लें अभी कि भाई पेमेंट तूने किस दिन किस टाइम पे की है और मैंने किस टाइम किस पे की है, तो पहले तेरे पास बस आएगी और उसके बाद मेरे पास आएगी, तो तू बस सीट बुक मत करना, होल्ड कर लेना, है ना, और मतलब बुक मत करना, जब मेरा टाइम आएगा तो जब हम दोनों ही चार सीटें इकट्ठी बुक कर लेंगे। मैं ऐसा भी करने को तैयार हूँ। मतलब वही Shri Amarnath Ji Yatra वाली बात है, परमिट वाली, पहले लास्ट वाले को पहले नहीं दी जाएगी, पहले वाला आगे जाके ले सकता है। मेरी बात समझ रहे हैं? जिसकी पेमेंट पहले आई है वो चाहे कि मुझे बाद में सीट चाहिए कहीं और, वो ले सकता है, पर पहले बुक नहीं की होगी। एक बार सीट बुक होगी मैं चेंज नहीं करूँगा। तो अगर आपका मन है कि आपको भाई बंधु अपने सखा के साथ बैठना है तो उसके लिए आप सखा से पहले ही बात कर लें। अभी टाइम है चार पाँच दिन का कि सखा आपने कब पेमेंट की थी और मैंने कब पेमेंट की थी और हम दोनों साथ बैठेंगे। तो जब आपके पास बुकिंग का है तो आप भैया जी को मना कर देना, जैसे ही मेरा आएगा तो मैं आपका भी रेफरेंस दे दूंगा और अपना भी, और हम दोनों उस टाइम पे बुक कर लेंगे सीटें। तो हम सब एक ही बस में, चाहे वो संग जिएंगे संग मरेंगे, इकट्ठे बैठेंगे, पर बैठेंगे पीछे भाई। अब वो सोचे कि तुमने पहले पेमेंट की थी तू आगे बैठ रहा है और बाबा जी मुझे भी आगे सीट दे देंगे, वो पॉसिबल नहीं है। क्योंकि मेरे पास मुझे बिल्कुल निस्वार्थ भाव से और बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ईमानदारी से काम करना है जिससे कि कोई भी यात्री परेशान ना हो बेचारा। क्योंकि सबने बड़ी भागदौड़ की है, किसी ने बैंक में जाके पैसे जमा कराए हैं, कैसे कैसे किसी की सैलरी आई थी नहीं आई थी, कैसे कैसे हालातों में भक्तों ने पेमेंट की है। तो मैं निस्वार्थ भाव से इसकी मतलब बस की सीटें अलॉट करूँगा, ठीक है।
और आपको मैं बता देना चाहता हूँ, फिर भी आपको कोई कन्फ्यूज़न हो, फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो आपको अभी, क्योंकि अभी तो बसें आपके पास एक या दो दिन में आएंगी, ठीक है। अभी बसों की तैयारी हो रही है, बसों की ये फ़ोटो आपके पास एक दो दिन में आएंगी। फिर भी कोई आपके पास टाइम है, अपने यार दोस्तों से पूछ लीजिए जिन्होंने आपकी पेमेंट की है, उनसे पूछ लीजिए कौन सी सीट लेनी है। ना ही सीट चेंज होगी, ना ही प्लान चेंज होगा। आप मेरी मजबूरी समझिए, मैं कब तक इस काम में लगा रहूँगा। मैं सीटें अपलोड करने के बाद मेरा काम खत्म हो जाएगा। उसके बाद मैंने सारी वीडियो यूट्यूब पे डाल दी हैं, आपको अपनी तैयारी करनी है। कोई भी ऐसी वीडियो नहीं जिसकी नहीं है, जिसके ऊपर टॉपिक पे नहीं बनी है। और जो अपडेट आएंगे आपको मिलते रहेंगे। आप भी अपनी तैयारी कीजिए और हमें भी अपनी तैयारी करने का मौका दीजिए, क्योंकि हमें कैब बनवानी है, टैग बनवाने हैं, झंडे हैं, त्रिशूल है, पूजा की तैयारी, ये तैयारी, वो तैयारी, भंडारे वालों की पर्चियाँ काटनी है, कुछ बहुत सारे काम हैं, ठीक है। तो इस तरह से है। बाकी जिन यात्रियों का ऐसा है कि जो यात्रा के लिए कोई भी कन्फ्यूज़न है जिनके मन में या कोई भी सवाल है, उसके लिए यही है कि वो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। बाकी तो कोई कन्फ्यूज़न होगी नहीं, पहली बात, इतनी ज़्यादा वीडियो डाल चुके हैं, आप वीडियो ज़रूर देखें, ठीक है। और बस से जुड़ी जानकारी के लिए आप जब तक आपसे बस पहुंचती है, अपने सीटों का फ़ोटो को देख के सीटों का चयन कर लें कि कौन सी सीट आपके लिए अच्छी रहेगी, कौन सी नहीं रहेगी, क्या है। फिर भी इसमें कोई ऐसा पॉइंट होगा जो आपको लगता है कि छूट गया है, तो आप मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा, फिर मैं फटाफट उस पर वीडियो बना दूंगा। मैं आशा करता हूँ कि मेरी मेरी तरफ से मैंने सारे पॉइंट आपको बता दिए और आपकी समझ में भी आ गए होंगे। फिर भी कोई ऐसा पॉइंट हो आपको लगता हो कि समझ में नहीं आया और वो पॉइंट छूट गया, उसका क्या होगा, ठीक है। और रही बसों की बात, तो बसों का चलना रुकना ये सब हालातों पे निर्भर करेगा, आपको भी मालूम है, मेरे हाथ में कुछ नहीं है, ठीक है। जैसी कंडीशंस होंगी, जैसे आर्मी चलाएगी वैसे रहेगा। भंडारों में बसों का रुकने का टाइम कितना रहेगा वो सब हम बाद में बताएंगे, कितने यात्री हैं तो हम बाद में। वैसे आप ये मान के चलिए कि आधा घंटा बहुत होता है खाना खाने के लिए, दस एक मिनट वॉशरूम के लिए और बीस मिनट लंगर खाने के लिए। फिर भी बहुत ज़्यादा भीड़ है तो चालीस मिनट, क्योंकि हर जगह टाइम डिसाइड रहेगा, जब भी हम अपने मकसद पे जल्दी पहुंच पाएंगे। वो सारी गाइडलाइंस मैं आपको बाद में बताता रहूँगा जैसे जैसे मुझे याद रहते हैं। अभी मेन जो है बस बुक करने का है, क्योंकि ये अभी एक बहुत बड़ा काम है। अगर हमने टाइम से बस बुक नहीं की और सीटें अलॉट नहीं की और अपना डिसीजन लेने में लेट होते हैं तो सबके लिए दिक्कत हो सकती है आगे चल के। तो सीटें चेंज नहीं होंगी, सीट नंबर मिलने के बाद पेमेंट वापस नहीं होगी, ठीक है, और ना ही प्लान चेंज होगा। जो आपने पेमेंट डाली है उस प्लान के हिसाब से आपको सीटें मिल जाएंगी। भोले बाबा जी के आशीर्वाद से हमारी ये कोशिश रहेगी जो भी यात्री हमारे साथ यात्रा पे जा रहे हैं या जो भी जानकारी ले रहे हैं उनको सही जानकारी मिले। और बाबा जी से आशीर्वाद मांगते हैं और हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं हमारी यात्रा मंगलमय हो। जय भोले बाबा जी।
बाबा जी के सभी प्यारे भक्तों को ओम नमः शिवाय।